आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन कर रहा है कि NaCN को हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं फोर्थ फ्लोटेशन प्रोसेस में। किस रूप में? depresant के रूप में। क्यों यूज करते हैं? ZnS और PbS को अलग-अलग करने के लिए। तो अलग-अलग करने के लिए हम क्यों यूज करते हैं, आखिर क्या हमें क्या फॉर्मेशन होता है इनसाइड में? तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हमें रिएक्शन दे, देखना पड़ेगा Na का किससे रिएक्शन होगा और किससे नहीं होगा। अब बताइए Pb का ज़्यादा डेल्टा जी हो जाएगा, यानी Pb रिड्यूस नहीं होगा। कौन रिड्यूस होगा? Zn ओनली रिड्यूस होगा। तो आइए देखते हैं आखिर रिडक्शन कैसे होता है। तो ZnS होता है वह फोर NaCN से रिएक्शन करके एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड फॉर्म करता है Na2ZnCN4, और साथ में Na है और S है, यानी डबल डिकम्पोजिशन होगा तो Na2S का भी फॉर्मेशन होगा। अब बोल रहा है कि इस NaCN को ऐड किए थे किसमें, ZnS और PbS में। तो PbS में हम अगर डालते हैं NaCN तो डेल्टा G क्या हुआ, ज़्यादा होने के कारण NaCN का क्या होता है, रिएक्शन पॉसिबल नहीं होता है, कोई सा कोई भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड फॉर्म नहीं होता है। और जो PbS है वह किस रूप में, फोर्थ के रूप में बाहर निकल जाता है। तो ऑप्शन चेक कीजिए, PbCN2 प्रेसिपिटेट ऑप्शन गलत है, ZnS form soluble compound, हाँ ये सही है, और PbS from फोर्थ ये भी सही दिया हुआ है, PbS soluble complex गलत दिया हुआ है, NaCN नेवर ऐड, हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं फोर्थ को बनाने के लिए। तो हमारा बी ऑप्शन क्या है, करेक्ट है, यानी B is the correct answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।